स्टूडेंट्स, बिल्कुल सही वीडियो तक आप पहुंचे हैं। इस वीडियो में अपन लोग ADMIT CARD DOWNLOAD करने वाले हैं jeecup 2023 का। आपको अपने किसी भी ब्राउज़र में jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट jeecup.admissions.nic.in पर आ जाना है। साइट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी और इतना कॉम्प्लिकेटेड ADMIT CARD DOWNLOAD शायद ही किसी परीक्षा का होता होगा। ना तो ऐसा कभी नीट का हुआ, ना जेई का हुआ, ना सीवीटी का हुआ, और पहली बार यूपी POLYTECHNIC यानी कि आपके jeecup की प्रवेश परीक्षा का हो रहा है। हम लोग यहाँ, हम लोग यहाँ पे कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड में जो ये बॉक्स आपको दिख रहा है ब्लू कलर का, सबसे नीचे आप जब स्क्रॉल करते हुए आएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे, उस पर क्या करेंगे, आपको क्लिक करना है। आपको यहीं पर क्लिक करके अपना डाउनलोड करना होगा ADMIT CARD। पूरा प्रोसेस आपको समझना है क्योंकि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, आपको समझना होगा कैसे डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, कैसे क्या चीज़ें करना है। हम यहाँ पर सबसे पहले अपना एप्लीकेशन नंबर फिल करेंगे, उसके बाद हम अपना पासवर्ड फिल करेंगे। पासवर्ड आपको नहीं याद है तो आप लोग फॉरगेट ऑप्शन चुन सकते हैं, नीचे आपको दिया गया है। तो क्या करना होगा, आपको अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड। कुछ कैंडिडेट सवाल कर रहे थे कि पासवर्ड कौन सा, तो पासवर्ड वही जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करते टाइम पर बनाया था। भूल गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वो आपका फॉरगेट हो जाएगा। कैंडिडेट, आपको ADMIT CARD DOWNLOAD करने से पहले एक चीज़ करना होगा, वो है अपनी टेंथ की मार्कशीट आप लोग पहले से स्कैन करके पीडीएफ में कन्वर्ट करके 50 केबी से ज़्यादा 400 केबी के अंदर करेंगे, उसको आप अपने पास रखेंगे। तो हमने पासवर्ड फिल कर दिया, अपना सिक्योरिटी पिन भी हम फिल कर रहे हैं, जो नीचे आपको ब्लू कलर का दिख रहा है इसी को ऊपर एज it is आपको फिल कर देना है। और इसको फिल करने के बाद आपको क्या करना होगा, लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो यही नीचे वाला हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं, तो हम लोग साइन इन चुनते हैं। यहाँ पर आपका साइन इन दिया गया है, लॉगिन आपको वही सेम चीज़ होती है। फिर क्या है कि ओटीपी, अब यहाँ पर क्या है कि आपका फ़ोन नंबर या जीमेल आपके पास होना चाहिए, ये ऑप्शन आपको दिख रहा है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, आपको ओटीपी फिल करना होगा। अब ओटीपी आप कैसे प्राप्त करना चाहते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि मैं इस एरो पर जब क्लिक करता हूँ छोटे वाले पे, तो यहाँ पर ओटीपी के दो माध्यम दिए गए हैं, एक रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, एक registered mobile number. Mobile number easy होता है कि क्या होता है, किसी क्षेत्र में ऐसे आप हों जहाँ पर आपका नेटवर्क अच्छा काम ना कर रहा हो, तो इसीलिए वहाँ पे प्रॉब्लम होती है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो भी अपना ओटीपी होगा जो अपने फ़ोन नंबर पे आया है, हमने फ़ोन नंबर को चुना है कि जिससे कोई मान लीजिए आप भी कर रहे हो, हमें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कोई भी स्टेप आप मिस ना कर जाएँ, कोई भी चीज़ ऐसी ना हो जो आपके लिए कॉम्प्लेक्स हो। हम यहाँ पर सारी चीज़ें इसके बाद करते हैं। तो यहाँ पर ओटीपी हमने फिल कर दिया है। इस तरह से मेरी प्रोफाइल खुल चुकी है। जी हाँ कैंडिडेट, मैंने अपना वही फॉर्म फिल किया है, ऐसा इसलिए कि अब मैं आपको सारी चीज़ें समझा सकूँ। फ्यूचर में जो भी चीज़ें होंगी, चॉइस फिलिंग कैसे करना है, क्या कैसे कुछ भी जो भी होगा आपका, सब कुछ मैं आपके अपने प्रोफाइल पे दिखाऊंगा करके सारी चीज़ें आपको, चॉइस फिलिंग, सीट अलॉटमेंट, सब कुछ। तो व्यू ADMIT CARD पे अपन लोग क्लिक कर देते हैं। जब हम क्लिक करते हैं, अब ADMIT CARD नहीं दिखता है आपको। ये सारे स्टेप आपको इनकम्प्लीट जो दिख रहे हैं, इसको आपको कंप्लीट करना होगा अपने ADMIT CARD को डाउनलोड करने के लिए। तो क्या करना होगा, आपको सबसे पहले अपनी क्वालिफिकेशंस भरनी होंगी, फिर उसके बाद अपलोड सर्टिफिकेट। तो हम चलिए पहले अपनी क्वालिफिकेशन भरते हैं। क्वालिफिकेशन में आप टेंथ का भर सकते हैं या फिर अपने लास्ट क्लास का भर सकते हैं, जो इसकी जिसकी रिक्वायरमेंट आपके jeecup में थी। तो मैं यहाँ पर टेंथ का भर के और सबमिट कर देता हूँ। टेंथ की आप अपनी सारी डिटेल भरेंगे और सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब आता है देखिए यहाँ पर अब कंप्लीटेड हो गया। अब आपको अपलोड सर्टिफिकेट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। साइड में लेफ्ट हैंड साइड में आपको दिख रहा है अपलोड सर्टिफिकेट में आपको टेंथ की मार्कशीट सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पर अपलोड करना होगा। चूज फाइल में आपको चेक करना होगा और चूज फाइल करके आपको क्या करना होगा, पहले से आपको अपना जो आपकी जो मार्कशीट है उसको स्कैन करके और उसको आपको पीडीएफ फॉर्मेट में करके और यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर फाइनल सबमिट कर देते हैं। ये अपनी हो गई टेंथ की मार्कशीट अपलोड हो गई, ठीक है। आप टेंथ की कर सकते हैं या फिर इक्विवेलेंट, मतलब क्या है कि आप क्या कर सकते हैं, जो आपकी लास्ट क्लास थी जिसकी रिक्वायरमेंट थी jeecup में, उसको भी आप अपलोड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिया है। साइज़ का आप ख्याल रखेंगे कि 50 केबी से 400 केबी। कहाँ से करना है, गूगल पे कोई भी पीडीएफ रिसाइजर आप जाएँ वहाँ से कर सकते हैं, किसी एप्लीकेशन से कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपलोड सर्टिफिकेट होगा, ये भी कंप्लीटेड दिखा रहा है। अब वेरीफाई योर आइडेंटिटी दे रहा है, उस पर जब अपन लोग क्लिक करते हैं वेरीफाई योर आइडेंटिटी पर, तो इस तरह से एक पेज खुलता है जहां पर मेरी सारी इन्फॉर्मेशन है। तो मुझे सबसे नीचे आ जाना है। नीचे जब आप आएंगे आपको तीन ऑप्शन दिख रहा है। तीन ऑप्शन में एक है कि आपके पास आधार कार्ड है, एक है आपके पास आधार कार्ड नहीं है, मैं अपना नंबर साझा नहीं करने के तैयार हूँ। मैंने पहला ऑप्शन, पहले ऑप्शन को चेक किया, मेरा आधार कार्ड नंबर वाला ऑप्शन जो है वो यहाँ पर अब शो हो रहा है। अब मुझे यहाँ पर क्या करना होगा, अपना आधार नंबर डालना होगा, नीचे जो दिया गया है उसको अपना सिक्योरिटी पिन डालना है, साथ में जो ये बॉक्स आपको दिख रहा है डिक्लेरेशन के नीचे, इसको आपको चेक करना होगा कैंडिडेट। तो आप ये सारी चीज़ें समझें। उसके बाद सिक्योरिटी पिन हम लोग डालेंगे ही, वो तो हम करते आ रहे हैं फर्स्ट स्टेप से ही, उसको आप एज it is डाल के और सबमिट कर देंगे। अब यहाँ पर क्या है, अपने तीन स्टेप कंप्लीट हो गए। कौन कौन से, यहाँ पर हो गया qualification, upload certificate, verify identity. अब आती है fill choices. Candidate fill choices का ऑप्शन पहले हमको ऐसे नहीं मिलता था, पहले हमको फिल चॉइसेस का ऑप्शन तब मिलता था जब काउंसलिंग होती थी, लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है। क्यों हो रहा है ये मैं एक तरीके से कहूँगा बीटीयूपी क्या कर रहा है, इसके लिए ये जान लीजिए कि कोई भी ख़राब से ख़राब शब्द जो आप इस्तेमाल कर सकते हो, खैर हम ऐसे प्रोफेशन में हैं कि हम लोग नहीं बोल सकते हैं, लेकिन यह है कि काफ़ी गलत हो रही है स्टूडेंट के साथ चीज़ें, कि स्टूडेंट के लिए इतना ज़्यादा टफ बनाया जा रहा है ये सब कुछ। तो हम क्या करेंगे, फिल चॉइसेस पर क्लिक करेंगे और चॉइस फिलिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं आपके पास कितनी चॉइसेस अवेलेबल हैं, अनलॉक्ड है अभी तक आपकी चॉइस। आपको ये लॉक करना होगा। जब आप उस पर क्लिक करते हैं फिल चॉइस फिलिंग पर, तो आपसे आपका पासवर्ड मांगा जाता है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपना पासवर्ड डालेंगे, वही पासवर्ड जो आपने लॉगिन के टाइम पे डाला है वही सेम पासवर्ड आप फिर से यहाँ पर फिल करेंगे और सबमिट ऑप्शन जो आपको ग्रीन कलर का दिख रहा है इसको क्या करना होगा, इसको आपको टिक करना होगा। ओके पे हम क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर क्या है, मैंने अपना पासवर्ड डाल दिया, मुझे अपनी चॉइस फिलिंग करना है। सबसे बड़ी बात क्या है कि यहाँ पर कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज नहीं दिख रहा है।
ये एक तरह से आप कह सकते हैं ये औपचारिकता मात्र है। मुझे कोई भी प्राइवेट कॉलेज नहीं चाहिए, मेरी चॉइस में कोई प्राइवेट कॉलेज है नहीं, गवर्नमेंट इसमें दिख ही नहीं रहा है। अब देखिए स्टेट गवर्नमेंट पे आप, आप सिलेक्ट करते हैं, एक भी कॉलेज नहीं दिख रहा है। अब मुझे चाहिए गवर्नमेंट, मान लीजिए मुझे नहीं चाहिए लेकिन आपको तो गवर्नमेंट ही चाहिए, लेकिन क्या है कि हमारी मजबूरी है कि हम वहाँ पर प्राइवेट कॉलेज चुन रहे हैं। और जो उन्होंने अपना पीडीएफ जो उन्होंने बताया है ADMIT CARD DOWNLOAD करने का तरीका, उसमें भी उन्होंने प्राइ-, गवर्नमेंट को ही सेलेक्ट किया है, लेकिन हमें क्या है, हमें प्राइवेट दी, दिया जा रहा है। आप एक स्मार्ट चीज़ ज़रूर करेंगे यहाँ पे कि आपको सिर्फ एक ही कॉलेज चुनना है, आप ज़्यादा कॉलेज नहीं चुनेंगे। ऐसा इसलिए मैं बोल रहा हूँ, मान लीजिए कि बाद में वो कॉलेज परमानेंट आपको रखना पड़ता है तो आप क्या कर सकें, उसको डिलीट कर सकें। आप फ्लॉट वगैरह जब करें तो आपके पास ऑप्शन हो कि हाँ एक तो आप फ्लॉट कर सकते हैं, तो आप कोशिश करें एक ही रखें, बाकी आप एक से ज़्यादा भी रख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इससे मेरे हिसाब से कुछ होने वाला है नहीं काउंसलिंग में। लेकिन ये क्यों किया गया, कैसे किया गया, ये क्यों किया जा रहा है, इसका जवाब शायद किसी के पास नहीं होगा। इसका जवाब बी टी यू पी के पास नहीं होगा, jeecup के पास नहीं होगा, किसी के भी पास नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपनी चॉइस फिलिंग करेंगे। ऐड एक्शन के नीचे ऐड बटन पे क्लिक क्लिक करके आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक चॉइस लिया है और 28/7 को मैंने ये चॉइस अपनी फिल किया है, रात के 12 बजे मैंने फिल किया है। तो क्या हुआ कि वीडियो मैंने सोचा आपको सुबह देंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ आएंगी, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, क्या है, क्या चीज़ें आपको करना है, कैसे। तो यहाँ पर क्या है, मैंने चॉइस फिलिंग कर दी है एक कॉलेज की, आप एक से ज़्यादा कॉलेज भी कर सकते हैं। ये स्टेप तो बिल्कुल समझ में नहीं आया, चॉइस फिलिंग मारा तो हम सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। खैर ये है कि अब जो चीज़ें हैं ADMIT CARD हमें चाहिए सबसे पहले हमारी अब वही प्रियॉरिटी बनी हुई है, जिससे हम एग्ज़ाम में जा सकें, एग्ज़ाम में उसको लेके जा सकें। क्योंकि क्या है कि जब से ADMIT CARD आया आप सभी के लगातार सवाल आ रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, ग्रुप में आप अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड कतई ना साझा करें। कुछ कैंडिडेट ने साझा किया था रात में, मैंने डिलीट किया उसको, तो आप ऐसा कुछ ना करें जिसकी वजह से क्या है कि हम इसके लिए जिम्मेदार नहीं होंगे। आप हमारे पास पर्सनल मैसेज करते हैं तो मैं उसके लिए जिम्मेदार हूँ, लेकिन यदि आप ग्रुप में पब्लिकली ऐसे अपना पासवर्ड, अपना एप्लीकेशन नंबर साझा कर रहे हैं, इसमें आपकी जिम्मेदारी है। फिर हम यहाँ पर DOWNLOAD ADMIT CARD पर क्लिक करते हैं। सारे स्टेप मेरे कंप्लीट हो चुके हैं चॉइस फिलिंग तक। देखिए जो भी अपने 5 स्टेप थे 4 कंप्लीट हो गए। अब मैं DOWNLOAD ADMIT CARD करता हूँ, अब मेरा ADMIT CARD DOWNLOAD हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा ADMIT CARD खुल गया है। तो ये है मेरा ADMIT CARD candidate. अब ये क्या है कि इसको मुझे डाउनलोड करना होगा और डाउनलोड करने के साथ ही मैं क्या करूँगा, इसी को अब लेके जाऊँगा। अब मुझे क्या करना है, प्रिंट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। प्रिंट ऑप्शन पे मैं चलिए मैं क्लिक करता हूँ और क्या करूँगा, मैं अपना इस ADMIT CARD लेके जाऊँगा अपने एग्जाम हॉल में। तो ये आपका ADMIT CARD हो सक-, हो सकता है, इस तरह से आपका भी ADMIT CARD आपको दिखेगा। एग्जाम सेंटर का और एड्रेस दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। जो भी कैंडिडेट इस सेंटर पर आ रहे हैं तो हम अवश्य मिलेंगे उनसे, कोशिश करेंगे कि मैं एग्ज़ाम में ज़रूर बैठूं, मैं भी यही कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Mahendra Pratap Singh degree college अंदावा झूसी प्रयागराज। तो ये प्रयागराज में सेंटर है 5 अगस्त को 2023 को। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर। और सैटरडे को है, मेरा जो एग्ज़ाम टाइम है वो 4 बजे से 6 बजे के बीच मेरा एग्ज़ाम है। ये भी चीज़ है, आप देख सकते हैं ये चीज़। उसके बाद नीचे आपको निर्देश दिए गए हैं एग्ज़ाम हॉल के लिए, आप देख सकते हैं सारी चीज़ें आपकी दी गई हैं। तो ये है क्या, ये है मेरा ADMIT CARD. मैं प्रिंट ऑप्शन पर ग्रीन वाले पे क्लिक करके और अपने ADMIT CARD को यहाँ पर पीडीएफ में डाउनलोड करूँगा। डाउनलोड करने के बाद किसी भी साइबर कैफ़े पर आप जाएंगे, जहाँ पर भी प्रिंट आउट वगैरह निकल जाए, इस ADMIT CARD को आप निकालेंगे। आपकी फ़ोटो क्लियर है नहीं क्लियर है, दो फ़ोटो अपने साथ रख लीजिएगा, अपना एक आधार कार्ड, कोई भी आईडी अपनी रख लीजिएगा। इसमें हम लोग जनरली आधार कार्ड ही लेके चलते हैं जो कि हर जगह पर मान्य होता है। तो आप आधार कार्ड अपना और उसके साथ ही अपनी दो फ़ोटो आप लोग रेडी रखें, उसके साथ अपने एग्ज़ाम सेंटर पर आपको विजिट करना है। इस तरह से मैं अपने पीडीएफ को अपने नाम के अकॉर्डिंग आप सेव कर लें। बाकी निकालना तो आपको अब आज ही है, आज ही आप अपने ADMIT CARD को निकाल के अपने पास रख लें, कोई जल्दबाजी ना करें।